In Monika's Foundation classes. I hope you all are fit and fine. मैंने आपको कल कहा था कि कल मैं आपको ओ और औ की मात्रा का संयुक्त अभ्यास कराऊंगी। सो लेट्स स्टार्ट. हम अपनी ओ और औ की मात्रा का जो है संयुक्त अभ्यास करेंगे, यानी कि हम दोनों मात्राओं की प्रैक्टिस जो करेंगे वो हम इकट्ठी करेंगे। सबसे पहले है अक्षर और मात्रा जोड़कर शब्द बनाइए। अब यहाँ पर अक्षर और मात्रा दी गई है, हमने इन दोनों को जोड़कर हमने क्या बनाना है, शब्द। तो अब ये देखिए च प्लस ओ प्लस र, तो ये कौन सी मात्रा है, ओ की। तो क्या बन गया, च ओ र चोर, च ओ र चोर। अब नेक्स्ट है हमारा ब प्लस ओ प्लस त ल, क्या बन गया, बोतल। ब ओ त ल बोतल। नेक्स्ट है हमारा त औ ल इ य आ तौलिया, क्या बन गया, त औ लि या तौलिया। नेक्स्ट है प क औ ड़ ई पकौड़ी। नेक्स्ट है द ओ प हर दोपहर। अगर आपने मेरी पहले वाली ओ और औ की मात्रा जहाँ पर मैंने करवाई है, अगर आपने वो मेरी वीडियो नहीं देखी है तो मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगी, तो आप वहाँ से प्रीवियस जो वीडियोस हैं वो आप इसकी ओ और औ की मात्रा की आप देख सकते हैं। अब नेक्स्ट है हमारा चित्रों को देखकर ओ तथा औ की मात्रा लगाकर शब्द पूरे कीजिए। अब यहाँ पर क्या है, अब हमने मात्रा पूरी मात्रा लगाकर हमने शब्दों को पूरा करना है। अब सबसे पिक्चर पहले ये चित्र कौन सा है, टोकरी का। तो हम क्या करेंगे, ट ओ टो, डंडे के ऊपर वन बैलून ओ, टो करी टोकरी। अब ये है हमारा किसकी, किसका चित्र है, जोकर, राइट, ज ओ जोकर। अब ये हमारी जो नेक्स्ट है पिक्चर वो किसकी है, लौकी। अब कैसे, लौ लौ औ लौकी, औ की साउंड, राइट। अब ये है हमारी ढोलक, कौन सी है, ढोलक, ढ ओ ल क ढोलक, ढोलक सॉरी, ढ ओ ल क ढोलक। अब ये है हमारा हथौड़ा, किसकी साउंड आ रही है, औ, तो हम कौन सी मात्रा लगाएंगे, औ की, ह थौड़ा। अब ये नेक्स्ट है औरत, किसकी आवाज आ रही है, औ, डंडे के ऊपर टू टू बलून्स क्या बोलते हैं, औ, तो ये बन गया हमारा औरत।
अब ये नेक्स्ट है हमारी एक्सरसाइज, शब्दों को अलग अलग करके लिखिए। अब ये है इन्होंने उल्टा दे दिया, पहले हमने जैसे मात्रा लगानी थी, अब यहाँ पर इन्होंने शब्द दिया गया, हमने उनको अलग अलग करके लिखना है। जैसे मोहन का म ओ ह न मोहन, जैसे हमने यहाँ पर किया ना, इसका बिल्कुल विपरीत। अब यह है लो मड़ी, तो हम क्या करेंगे, ल ओ की मात्रा, म ड़ ई। अब ये हमारी कौन सी मात्रा है, ई, तो क्या आ गया हमारा लोमड़ी। अब ये हमारा नेक्स्ट है बोतल, तो क्या है ब प्लस ओ प्लस त प्लस ल, बोतल। नेक्स्ट है हमारा कचौड़ी, क च औ ड़ ई। ठीक है जी। अब ये है हमारा नेक्स्ट खिलौना, तो सबसे पहले हम कौन सी मात्रा लगाएंगे, ई, ख ल औ न आ, न आ, खिलौना। अब नेक्स्ट है हमारा चौबीस, तो क्या है च औ, च औ ब ईस, ई स, चौबीस। अब ये हमारा अगला है चित्र देखकर कहानी पूरी कीजिए। अब सबसे पहले हमने किसको देखना है, इस चित्र को। बहुत ध्यान से देखो इस चित्र को, और जो नीचे जो हमने पैराग्राफ दिया गया है हमने उसको कंप्लीट करना है, राइट। आपने देख ली, देख लिया चित्र, यस। अब ये है आज जंगल में दावत है। ये क्या चल रही है, जंगल में दावत। मोर, अब देखो और कौन कौन से पक्षी आपको दिख रहे हैं, मोर, कोयल, कौवा और तोता। कौन कौन दिख रहे हैं, मोर, कोयल, क ओ यल कोयल, कौवा, कौ आ, और तोता।
सभी पक्षी दावत में डैश हैं। तो यहाँ क्या आएगा? आए हैं। आ, ए, आए हैं। सामने मेज पर, अब ध्यान से देखो मेज पर क्या क्या पड़ा है। ध्यान से पिक्चर को देखो। समोसा, कचौड़ी और पकौड़ी। समोसा, कचौड़ी और पकौड़ी। सामने मेज पर स, म, ओ, स, आ, समोसा, क, च, औ, ड़, ई, कचौड़ी और पकौड़ी रखे हैं। क्या रखे हैं? प, क, औ, ड़, ई, पकौड़ी रखे हैं। सभी डैश बड़े चाव से डैश का मज़ा ले रहे हैं। अब क्या है? सभी जानवर, सभी जानवर बड़े चाव से किसका मज़ा ले रहे हैं? दावत, राइट, दावत का मज़ा ले रहे हैं। धरती पर एक डैश बिछाया गया है। धरती पर क्या बिछाया गया है? देखो ध्यान से, बिछौना। क्या बिछाया गया है? बिछौना। धरती पर एक बिछौना, बिछौना बिछाया गया है। उस पर डैश बैठा है। अब उस पर कौन बैठा है बिछौना पर? भालू। कौन बैठा है? भालू, लॉन्ग साउंड। वह डैश बजा रहा है। अब ध्यान से चित्र को देखो, भालू क्या बजा रहा है? ढोलक। क्या बजा रहा है? ढोलक। वह ढोलक बजा रहा है। अब मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये इस कक्षा में बहुत आनंद आया होगा। ठीक है, अब ये है हमारा इस चित्र में रंग भरिए। तो ये किसका चित्र है? तोते का। तो हम इसमें हरे रंग का हरा रंग भरेंगे। तो ये तो आप भर सकते हो खुद। ठीक है, अब आप यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट ले लो और इस तोते में रंग भरो। ठीक है, मज़ा आया आपको आज की कक्षा में? और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलें। और अगर आपको कोई भी क्वेरी है, कोई भी आपने चीज़ पूछनी है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट क्लास में। Till then, bye bye, good bye.